हेलो फ्रेंड्स हाज हम टाइम एंडवर्टी फिटŇन करेंगे कोशन यह आपका एक इसी काम को पंदरा दिन में तथा बी इसी काम को 24 धिन में समाप्त करता है रहा है दोनों का यूए कॉर्लुकर करते हैं किंतू कारे समाप्ति से दो दिन पहले बी काम छोट देता है तो बताओ कुल कारे कितने दिन में से पूरा होगा पहले जैसे कि हम करते हैं simple वही कर लेंगे अपना A करता है 15 दिन में से काम को complete और B करता है 14 दिन में LCM लेंगे total work आ जाएगा हमारा efficiency निकालने के लिए total work upon number of days जितने दिन में वो काम समाप करता है तो 8 आ जाएगा कि यह जो है आठ दिन में पूरे आठ नी आठ वर्क पूरे दिन में समाप करता है जबकि भी पांच वर्क एक दिन में पूरे करता है तो इस हिसाब से इनके efficiency आ जाएगी जैसा कि आपको पता ही है कैसे निकालते है efficiency उसके बाद हम आते हैं अपने question पर आगे वह दोनु मिलकर कारे प्रारम करते हैं वह दोनु मिलकर कारे प्रारम करते हैं अगर हमारा कार्य यहां पर समात हो रहा है तो इससे दो दिन पहले मिन्स यहां पर B जो यहां चला जाता है कार्या जाता है तो इतने दिन का काम A अकेले करेगा तो इसके लिए क्वाण है कि कितना वर्क कम्प्लीट कर लेगा है बही 16 वर्क जिसमें से इसमें से बक्रत तो 60 जिसमें बचा कितना हमारे पास अब 104 वर्क ए और B दोनों मिलकर कितने दिन में समाथ करेंगे बताना है तो इसके लिए कहा करेंगे जितना वर्क है अपॉन में A और B की एफिसेंसी तो 104 वर अपन में एवर बी की एफिसेंसी 8 प्लस 5 स्कल्ट्र टेरा डिवाइड करेंगे तो एक वो डिवाइड करने पर 8 देज तो यह आ जाएगा पांच दिन पहले भी सामिल होता है तो बताओ कि कुल कारें कितने दिनों में स्मापत हो जाए रहा है देखिए बैटा यहां पे में बात क्या है यह चीज है पांच दिन पहले सामील होता है, समापती से पांच दिन पहले भी आ रहा है, तो पहले जैसे के हम देखेंगे, ए गरता है, 20 दिन में किसी कारे को कम्प्लिट भी करता है, 25 दिन में, LCM, total work हाजएगा 100 , उसके बाद efficiency निकालने के लिए total work upon में जितने days में वो काम करते है तो एक ही कितनी आजाएगी 5 बर per day मारलब ए पांच बर करता है हर दिन के अचार बर करता है हर दिन के हिसाब से और बी करता है 4 बर के तो यहां पे आप देखिए फिर यह हमारा total तोटल वर् कितना है? हैंदर्ट, जो कि हम यहां से मिला। इस वाले से मिले यह आ गया है, ठीक है। इसका कारे मों पहले सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो 5 दिन पहले तो मतलब 5 दिन तक A और B दोनों मिलकर कारे करेंगे अब A पलस B दुवारा 5 दिनों में किया गया कुल कारे कितना होगा अब A और B पांच दिन तक मिलकर कारे करेंगे ठीक है तो कितना work कर ले वो total हम देखेंगे हैं इसके लिए क्या है, efficiency a plus b into में जितने दिन तक वो काम करेंगे, मतलब 5 dins तर, तो efficiency a की क्तनी है 5, b की कितनी है 4, यहाँ है, यह 5 efficiency a की और b की यह 4, 5 5 545 वर्क ठीक है तो मतलब कर लेंगे और भी 5 दिन में अब देखो कहां गया एग यह यहां पर क्या होगा टोटल वर्क है 100, 400 वर्क है यह रहा, 45 वर्क हो चुका है, तो रिमेनिंग कितना बचा, 55 बचा, 100 में से 45 वे 55, अब यहाँ पर A अकेला है, क्योंकि B जो है, वो कार्यसमागती से 5 दिन पहले आया है, इससे पहले A ही कर रहा था, अकेला काम कंटिनू, तो A दुआरा 55 वर्क, क यह कैसा है, टोटल वर्क में से यह वाला वर्क घटा दिया, तो 55 वर्क, A को अकेले गरना है, तो इतने दिन में गरपाएगा A इसको, तो टोटल वर्क है हमारा, जो रिमेनिंग वर्क बचा है, 55 वर्क अप उनमें एक एफिसेंसी कितनी है, 5 तो 55 वर्क पांस 11 टेस, खिक ह तो अब हमें बताना कूल कारी कितने दिन में समाथत हो जाएगा, तो A कितने दिन में चिया गया कारी है, 11 टेस में, और A पलस B कितने गए हैं, 5 टेस, तो टोटल कारी समाथता हमारा, 16 टेस में